Hello friends, welcome to the channel. My name is Monika. Friends, आज हम लोग जिस एसे की समरी करने वाले हैं उसका नाम है The_Modest_Proposal. पब्लिश हुआ था 1729 में और ये पब्लिश करवाया था Jonathan Swift ने। Jonathan Swift आयरलैंड के एक बहुत ही फेमस प्लेराइट रह चुके हैं और ये जो एसे था उनका एक कटाक्ष था, एक तरह से क्रिटिसिज्म था आयरलैंड की गवर्नमेंट के ऊपर। आयरलैंड की गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा पुअर हो चुकी थी और वो अपने जो वहाँ के रहने वाले नागरिक हैं, जो वहाँ के सिविलियंस हैं, उनके लिए कुछ भी सुविधाएँ प्रोवाइड नहीं करवा सकती थी। स्पेशली बच्चों को देखकर, वहाँ के उनकी पुअर कंडीशन को देखकर Jonathan Swift को बहुत बुरा लगा और उन्होंने एक प्रपोज़ल दे डाला आयरलैंड की गवर्नमेंट को एक एसे के रूप में, The_Modest_Proposal. देखिए, जब एक आम इंसान किसी चीज़ को कहता है तो उसको कहने का ढंग डिफरेंट होता है और जब एक पोइट या फिर कोई राइटर किसी चीज़ को बोलता है तो उसको बोलने का तरीका उसका अलग होता है। वो एक ही बात को कई तरीके से कह सकता है। तो इसमें Jonathan Swift ने कुछ चीज़ें बताई हैं जो क्रिटिसिज्म है एक तरह से आयरलैंड की गवर्नमेंट के ऊपर। तो हम लोग ऐसे देख लेते हैं, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए। Jonathan Swift ने क्रिटिसाइज़ किया है गवर्नमेंट को, फर्स्ट लाइन में देखिए, और उन्होंने ये कहा है कि अगर आप लोग अपने बच्चों का, जो ये आयरलैंड के बच्चे हैं वहाँ उनकी केयर नहीं कर सकते, तो क्यों ना आपको कुछ स्ट्रॉन्ग डिसीजंस लेने चाहिए। वो स्ट्रॉन्ग डिसीजंस क्या हैं वो आगे बता रहे हैं। पहले इन्होंने बताया है कि जो आयरलैंड के बच्चे हैं वो सफ़र सर्वाइव कैसे कर रहे हैं। ये जो बच्चे हैं ये ना तो चोरी कर सकते हैं, ना ये अभी एम्प्लॉयमेंट के लिए फिट है। देखो, एक साल का बच्चा है, कोई पाँच साल का बच्चा है, तो वो कोई ऐसी स्किल्स तो गेट कर नहीं सकता जिसके बेस पे वो जॉब कर सके या फिर मनी अर्निंग कर सके। तो वो डिपेंड रहते हैं अपने पेरेंट्स के ऊपर, और पेरेंट्स भी इतने ज़्यादा पुअर कंडीशन में हैं कि वो अपने बच्चों को बहुत अच्छे से फीड नहीं कर सकते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट करने में सफल नहीं है। तो Jonathan Swift बताते हैं कि ना ये बच्चे कैथोलिक्स की तरह चोरी कर सकते हैं। देखो, जोनाथन को जहाँ भी कहीं मौका मिल रहा है वो हर एक पे अपना एक कटाक्ष छोड़ते, अपना एक कमेंट करते, क्रिटिसाइज़ करते चल रहे हैं उसे। देखिए, उन्होंने आयरिश कैथोलिक्स को क्रिटिसाइज़ कर दिया है चोर कह के, डायरेक्टली नहीं इनडायरेक्टली। थर्ड लाइन में देखिए, वो कहते हैं कि ये जो बच्चे हैं इतने छोटे हैं, अभी ना इनको कोई मर्चेंट परचेज कर सकता है ना सेल कर सकता है, मतलब इनको गुलाम बनाने के लिए इनका सेल परचेज भी नहीं हो सकता। नेक्स्ट फोर्थ लाइन में Jonathan Swift कहते हैं कि आयरलैंड की गवर्नमेंट के आगे मैं एक प्रपोजल रखना चाहता हूँ, जिसकी वजह से जो ये पुअर मदर्स हैं, जो बच्चों की माएँ हैं, बहुत ज़्यादा गरीब हैं, इनको भी बहुत हेल्प मिलने वाली है। अब देख लेते हैं कुछ हाईलाइट्स की, प्रपोजल के हाईलाइट्स क्या-क्या थे।
उन्होंने कहा कि बहुत ही अच्छा आइडिया रहेगा ये प्रपोज़ल मेरा, जो छोटे छोटे बच्चे हैं एक साल तक के, जो इन्फेंट्स हैं, उनको बड़ा होने ही ना दिया जाए, उनको उससे पहले ही मार के खा लिया जाए। देखो लैंग्वेज इस ऐसे कि बहुत कंट्रोवर्शियल है, जैसा कि मैंने पहले बताया था, जो ये राइटर्स होते हैं इनका हर बात को कहने का एक अलग तरीका है, मतलब मैक्सिमम से मैक्सिमम पेनफुल लगे वो चीज़, इस तरह से आयरलैंड की गवर्नमेंट के ऊपर इन्होंने एक व्यंग्य किया है। तो इन्होंने कहा है कि जो छोटे बच्चे हैं, एक साल तक के बच्चे हैं, इनको मार के खा लेना चाहिए ताकि ये बच्चे ख़त्म हो जाएं और ये बड़े ही ना हो, एम्प्लॉयमेंट की दिक्कत ही ना आए। जो लेडीज़ हैं उनको ग्लव्स बनाने के लिए इनकी स्किन काफ़ी काम में आ सकती है छोटे बच्चों की, तो वो इससे ग्लव्स भी बना सकती हैं, तो ये यूज़फुल होगा। नेक्स्ट उन्होंने सिक्स प्रपोजल दिए हैं, सिक्स रीज़न दिए हैं कि क्यों मैं ये प्रपोजल दे रहा हूँ आपको। आयरलैंड की गवर्नमेंट को सिक्स रीजंस दिए हैं। रीज़न नंबर वन, जो ये बच्चे हैं अगर शुरू में ही मार के खा लिए जाएंगे तो ये बड़े होकर डेंजरस कैथोलिक नहीं बनेंगे। देखो, क्योंकि अगर कोई बच्चा पुअर कंडीशन में पैदा हुआ है और पुअर कंडीशन में उसकी अपब्रिंगिंग हो रही है तो जाहिर सी बात है वो कोई बहुत अच्छा एक सिविलियन नहीं बन सकता, तो उसको पहले से ही मार के खा लिया जाए ताकि वो डेंजरस कैथोलिक ना बने। सेकंड रीज़न दिया है कि उनको कम से कम कुछ प्रॉपर्टी मिल जाएगी, अगर बच्चों को सेल आउट कर दिया जाएगा, उससे कुछ पैसा आएगा तो एटलीस्ट उनके पास कुछ प्रॉपर्टी आ जाएगी। इसके बाद बताया है उन्होंने कि जो नेशन है उसकी ओवरऑल वेल्थ बढ़ जाएगी और बच्चों के लिए नया एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं करना पड़ेगा क्योंकि वो बच्चे तो ऑलरेडी मर ही जाएंगे। फोर्थ बताया है कि जो ये मदर्स हैं उनके ऊपर बर्डन हट जाएगा, क्योंकि मदर्स के ऊपर फ़िलहाल बहुत बर्डन है अपने बच्चों को फीड करने का, लाइक उनके पास खुद के पास खाने के लिए कुछ नहीं है, उनको बच्चों को भी फीड करना पड़ता है। नेक्स्ट फिफ्थ बताया है कि जो ये बहुत बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स हैं, कलरीज हैं, यहाँ पे इस खाने की डिमांड बढ़ जाएगी क्योंकि एक नया फूड है मार्केट में, ऐसा फूड ऑलरेडी अवेलेबल नहीं था मार्केट में। सिक्स बताया है कि जो ये लेडीज़ हैं, जो ये जेंट्स हैं, जिनका शादी पर से विश्वास उठ गया है, उनका विश्वास दोबारा बन जाएगा मैरिजेस पे, क्योंकि अभी फ़िलहाल वो मैरिजेस पे विश्वास नहीं करते, बच्चे पैदा करने में उनको बहुत ज़्यादा इश्यूज़ हैं, वो लोग अबॉर्शंस करवा रहे हैं ताकि वो लोग बच्चे ना पैदा करें और उसके बाद में उनका केयर टेकिंग ना करना पड़े, तो ये विश्वास भी उनको वापस बन जाएगा। उनको जब ये पता लग जाएगा कि हाँ वो जो बच्चे पैदा करेंगे वो बाद में सेल आउट हो सकते हैं और उनको उनका प्रॉफिट मिल जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, इससे आयरलैंड की पॉपुलेशन है वो डिप्लीट हो जाएगी और इससे किसी बाहर के किसी और देश पे जैसे इंग्लैंड पे कोई ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये जो इनका फ्लैश है, जो ये मांस है, ये बाहर नहीं बहुत टाइम तक प्रिजर्व करके रखा जा सकता है और इसको जल्दी से जल्दी कंजप्शन कर लिया जाता है, इसका लेटर कंजप्शन के लिए इसको प्रिजर्व नहीं किया जाता है, तो बाहर के देशों से इसको खास फ़र्क नहीं पड़ेगा।
स्विफ्ट लास्ट में कंक्लूड करते हुए कहते हैं this is the main idea of that essay. जब स्विफ्ट ने ये The_Modest_Proposal 1729 में लिखा था तो बहुत से इनके कंटेम्प्रेरी राइटर्स ने, बहुत से लोगों ने ऐसा कहना शुरू कर दिया था कि स्विफ्ट पागल हो गए हैं, वो ऐसा पागलपन में लिख रहे हैं, ये कोई प्रपोजल नहीं है और उनकी मानसिक हालत बिल्कुल भी ठीक नहीं है। This was a serious condition of that, that time. तब स्विफ्ट ने लास्ट में कंक्लूड करते हुए ऐसा कहा कि देखो, ये मैं अपने लिए नहीं कह रहा हूँ, ना ही मेरा कोई बच्चा है, ना ही मुझे उसे कोई बेचने का इरादा है, क्योंकि बहुत से लोगों को ऐसा लगा होगा कि स्विफ्ट के पास बहुत ज़्यादा बच्चे हैं तो वो अपने बच्चों को सेल आउट करने के लिए, शायद खुद पैसा कमाने के लिए ऐसा प्रपोजल दे रहे हैं गवर्नमेंट को। बट लास्ट में स्विफ्ट ने सारी धारणाओं को खारिज करते हुए, सिरे से बिल्कुल नकारते हुए, बिल्कुल एक्सपोज करते हुए ये बोल दिया कि मेरे पास ना कोई बच्चा है, ना मुझे उसे कोई सेल करना है और ना मुझे मेरे पास कोई ऐसा इनकम का सोर्स है। ये तो सिर्फ मेरा गवर्नमेंट को प्रपोजल है, जो गवर्नमेंट इतनी ज़्यादा पुअर हो चुकी है, जो गवर्नमेंट अपने बच्चों को बिल्कुल भी केयर नहीं कर पा रही है अपने, अ, नेशन के बच्चों की, तो उस गवर्नमेंट के लिए मेरा एक ये प्रपोजल है। तो देखिए, जो जिन लोगों ने, अ, स्विफ्ट को पागल बताया, जाहिर सी बात है कि उनके व्यूज़ एकदम क्लियर हो गए होंगे उनके बारे में। तो ये जो प्रपोजल था ये एक सटायर था और ये एनोनिमसली पब्लिश हुआ था। देखिए, बहुत से राइटर्स एनोनिमसली पब्लिश करवाते हैं अपने प्लेस को, किस लिए करवाते हैं कि रीजंस काफ़ी हैं। जैसे कि, अ, फीमेल राइटर है, वो एनोनिमसली पब्लिश करवाती हैं क्योंकि उस टाइम पे ऐसा माना जाता था कि फीमेल राइटर बहुत अच्छा कंटेंट नहीं लिख सकती, फिर उनके, अ, नॉवेल्स को बहुत ज़्यादा पढ़ा नहीं जाता था। तो आपको काफ़ी एग्जाम्पल्स ऐसे मिलेंगे जिसमें फीमेल राइटर्स ने एनोनिमसली पब्लिश करवाया है। और ये भी कितनी स्ट्रॉन्ग लैंग्वेज वाला ये एक ऐसे है, तो ये भी उस टाइम पे The_Modest_Proposal एनोनिमसली पब्लिश हुआ था। तो फ्रेंड्स, ये थी समरी The_Modest_Proposal की, 1729 में पब्लिश हुआ था बाय Jonathan Swift. फ्रेंड्स, अगर आपको ये पसंद आती है तो इसको लाइक कर दीजिए। आपके कोई और एस्पायरेंट्स हैं, नेट एस्पायरेंट्स हैं, पीएचडी है और आपके जेआरएफ एस्पायरेंट्स हैं, उनके साथ शेयर कर दीजिए आपके किसी फ्रेंड के साथ। और अगर आपको कोई कमेंट करना है, इसके बारे में कुछ पूछना है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं सारे कमेंट्स के आंसर दूंगी। तब तक के लिए stay healthy, stay fit, thank you so much.